वेल, इसको कॉन्फिडेंस बोला जाए या फिर ओवर कॉन्फिडेंस क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि इंसान को उसका ओवर कॉन्फिडेंस जो है ना लेकर डूब जाता है। अब हाल ही में एक प्रोमो सामने आया जिसमें दो कंटेस्टेंट नज़र आ रहे हैं। एक है Love Kataria और दूसरे हैं Vishal Pandey. एक वो जिनके नाइन मिलियन फॉलोअर्स है इंस्टाग्राम पर और एक है वो जिनके 1.8 मिलियन फॉलोअर्स है इंस्टाग्राम पर। और यहाँ पर बात भी यही हो रही है कि कौन किस पर भारी पड़ेगा, नाइन मिलियन वाला 1.8 मिलियन पर या फिर 1.8 मिलियन वाला 9 मिलियन पर। जो प्रोमो सामने आया उसमें साफ़ तौर पे हम देख रहे हैं कि लव ने आते ही यहाँ पर विशाल से पंगा जो है ना वो ले लिया। ये कह करके कि मैंने भाई का जो है ना कंटेंट देखा हैगा। कंटेंट कुछ ऐसा है जिसको तीन सेकंड से ज़्यादा बर्दाश्त वो जो है ना नहीं कर सकते और फ़ौरन वो जो है ना वीडियो को स्किप कर देते हैं। तो यहाँ पर उन्होंने आते ही पहली चीज़ जो है ना वो पंगा ले लिया है और साफ़ तौर पे हम दे, देख सकते हैं कि थोड़ा बहुत जो है ना ओवर कॉन्फिडेंस जो है ना वो झलक रहा है लव में। कॉन्फिडेंस अच्छा होता है और कॉन्फिड ओवर कॉन्फिडेंस कहीं ना कहीं इंसान को ले भी डूबता है। अब एक तरफ़ Elvish Yadav आए थे जिनमें काफ़ी कॉन्फिडेंस था, उनके फॉलोअर्स भी अच्छे थे, प्लस जिस तरीके से उन्होंने इतने कम टाइम में जो दूसरी ऑडियंस भी थी उनको भी अपनी तरफ़ अट्रैक्ट किया और वो शो को जीत गए। उसके बाद आते हैं वो जो कि एक राइडर थे और कहीं ना कहीं उनको ऐसा लगा था कि शायद उनके जो फॉलोअर्स हैं, जो एलविश के फॉलोअर्स हैं, जो सिस्टम है, सारा का सारा जो है ना उनका साथ देगा और वो शो को जीत जाएँगे। लेकिन कहीं ना कहीं जिस तरीके से उनकी वाट लगी है, जिस तरीके से उन्होंने अपनी बजवाई है ना बुरी तरीके से, उसके लिए तो आप लोगों ने देखा है कि एग्जैक्टली क्या हुआ। तो उनका जो ओवर कॉन्फिडेंस था उनको बिग बॉस सेवनटीन में लेकर के डूबा था। अब इस बार आए हैं Love Kataria, जो कि एलविश के काफ़ी अच्छे दोस्त हैं, ये भी व्लॉग्स वगैरह बनाते हैं, इनके भी अच्छे फॉलोअर्स हैं। तो जब इनका नाम सामने आता है तो लोग लोग जो है ना दो तरीके के हैं। एक वो लोग जो कि एलविश वगैरह के जो दोस्त हैं, वो तो ऑफकोर्स उनको सपोर्ट करेंगे करेंगे, क्योंकि उन्होंने बात करना चालू कर दिया। अभी शो शुरू भी नहीं हुआ, प्रीमियर भी नहीं आया, लोगों ने ये कहना स्टार्ट कर दिया कि ये तो भैया फिनाले में जाएगा और ये विनर भी बनेगा। एलविश के बाद दूसरा विनर Love Kataria होगा। इस तरीके की बातें जो है ना लोगों ने सोशल मीडिया पर करना स्टार्ट कर दी। दूसरी तरफ़ वो लोग जो कि कह रहे हैं कि भैया ये बिग बॉस वालों को हो क्या गया है, क्या यहाँ पर भी नेपोटिज्म चालू हो गया, क्योंकि एलविश आए, अब एलविश के दोस्त आ रहे हैं, मतलब जो एलविश से जुड़े हुए लोग हैं ना वो लोग बिग बॉस के घर में आ रहे हैं, ये चल क्या रहा हैगा। तो इस तरीके के भी लोगों ने सवाल उठाना स्टार्ट कर दिया है।
अब अगर इस सीजन में भी फॉलोअर्स के हिसाब से एक इंसान आगे जाएगा तो ऑफ कोर्स टोटली रॉन्ग तो हो जाएगा कि अगर वो कंटेस्टेंट कुछ शो में नहीं कर रहा है और वो शो के अंदर बैठा है बिकॉज उसके फॉलोअर्स अच्छे हैं तो ऑफ कोर्स कहीं ना कहीं जनता जो है ना बिग बॉस की वो कटती जाएगी। अब जिस तरीके का हमने देखा है कि first you know impression Love का साफ तौर पे दिख रहा है कि उन्होंने तीली लगाने का काम कर दिया एक बंदे से, मतलब स्टेज पर ही एक बंदे से पंगा ले लिया है, तो बिग बॉस के घर में जा करके उनकी उतनी अच्छी हो सकता है ना बने, क्योंकि पंगा स्टेज से ही ले लिया गया है, जंग वहां से ही शुरू हो गई है। अभी जो विशाल जो है ना स्टेज पर थोड़े से शांत नजर आ रहे हैं। अब जरूरी नहीं है कि जो शांत बंदा नजर आ रहा है वो बिग बॉस में भी शांत रहे। कई बार होता है कि किसी की चुप्पी को उसका सीधापन ना समझिए, क्योंकि फिर वो अपना जो है ना दिखाएगा असली रंग जाकर के बिग बॉस के घर में। तो ऐसी चीजें होती हैं, इतनी जल्दी हम कुछ बोलेंगे नहीं, लेकिन कई सारे लोग जो है ना वो ये कह रहे हैं कि लव जो है ना थोड़े से ओवर कॉन्फिडेंस दिख रहे हैं। उनको ऐसा लग रहा है कि एक तो उनके फॉलोअर्स और फिर दूसरे जो एल्विश वगैरह के फॉलोअर्स हैं वो उनका पूरा सपोर्ट करेंगे और फिर वही वही है जो है उनका ही सब कुछ है। उन्होंने एक तरीके से रोस्टिंग वाली चीज़ें करी हैं जिस तरीके से एल्विश भी करते थे। अब ये देखना आएगा कि वो बिग बॉस के घर में एग्जैक्टली क्या करते, क्या जिस तरीके से एल्विश उनका एक अंदाज था, क्या वो उस चीज़ को फॉलो करेंगे या फिर अपना एक नया अंदाज दिखाएंगे जिससे कि जनता उनको पसंद करेगी। Let's see, देखते हैं क्या कुछ होता है। फिलहाल आप comment करके बताइए आपको कैसा लगा, क्या आपको फील हुआ कि लव थोड़े से ओवर कॉन्फिडेंस है। Thank you.